कि नमस्कार गुस्तों जिस सिक्रश्ट कैसे हैं आप सब उमिद करती हों खुश होंगे सुखी होंगे शंबर होंगे दोस्तों कितनी बार ऐसा होता है हम 110 परसेंट सही हैं लेकिन सामने वाला हमको समझने के लिए तैयार ही नहीं है है ना हमने तो बहुत कोशिस की ये वेक्ति हमारे साथ व्यापार में जुड़ जाए पर वो समझ ही नहीं रहा है हमारे घर के बच्चे या हमारा लाइफ पार्टनर या हमारे घर के बड़े बुजुद हमारी बात मान ही नहीं रहे हैं भले हैं 100% सच हैं लेकिन नहीं मान रह एसे में आपको पता रही हूं इवन इफ और रिलेशनसिप आप चहते हैं किसी रिलेशन्सिप में आप चाहते हैं कि सामने वाला व्यक्ति आप पर खुश हो जाए आपकी जिन्दगी में आजाए तु भी आप इस उपाई को लेगे जिसे हो व्यक्ति आपके इसार उपर नाचेगा, उपाय सिर्फ 2 सेकेंड का है, कोई भी व्यक्ति इसको कर सकता है, लेड़ीश भी, जैंड्स भी, बच्चे भी, बड़े भी, कोई भी कर सकता है, घर के माहर को सुधारने के लिए आप इस नमबर का यूज़ कर सकते हैं, अपने लव अफेर को मन कर आप दंदे रोजगार को तेजी से बढ़ाने के लिए बिजनेस पाटनल भसनतर याप कर सकते हैं यदे कोई है आपकी बात नहीं समझ रहे तो उसको आपकी बात समझाने के लिए यृ नमबर का ऐसं Moi बहुत पाउरफुल है इसका यूज जरूर करके देखना और क्या नुभा होता है काम बोक्स में जरूर लिख करके बताना दोस्तों कमेंट बॉक्स में दिये गए किसी भी नंबर का कॉंटेक्ट ना करें यह तमाम लूटे रहें जो मेरे नाम से आपको लूट रहे हैं मैं बहुत जल्दी अपना नाया नुम्मर इंटेड्यूस करूंगी जिए चालू वीडियो में आएगा यदि आप मुझसे कॉंटेक्ट करना चाहते हैं तो सिर्फ और सिर्फ उसी नमा को डायर करें यह आपको क्या करना है यह उपयाद किसी दिन कर सकते हैं यह अज कमेर्प एक परप्ल कलर का पैन खरीडें और अपने हाथ की यह जो लंबी वाली उंगली है मध्यमा उंगली इस उंगली के ऊपर वाले हिस्से में या फिर बिल्कुल नीचे आप लिखे 44 चार चार इस नंबर को आप लिखे आखें बंद करें इस नंबर को आप चैंट करें और उस व्यक्ति के चेहरे को अपने नजर के सामने लेकर के आएं जिसे आप चाहते हैं कि यह व्यक्ति मेरा कहना माने उसका चेहरा अपने आखों के सामने लाना है और इस नंबर को बुलते रहना है बुलते रहना है 44 44 44 और अपने भावनाएं उसके दिमाग तक पहुँचाना है आप देखेंगे कोई भी व्यक्ति एक्स वाई जेड एनी वन जिससे भी आप पसंद करते हैं आपकी लाइफ में आ जाएगा करके देखें गलत इरादों से इन उपायों को ना करें जैसे आप शादी सुदा हैं और किसी की जिन्दगी वर्वात कर रहे हैं या किसी सादी सुदा व्यक्ति के जीवन में आप घुस रहे हैं दोनों ही कारियों से आपको बचना है क्योंकि ज्यादा तरी नंबोरों का दुरुप्योग हो जाता है यदि किसी साधी सुधा पती पत्नी के बीच आप घुसने जा रहे हैं महापाप के भागी बनेंगे आप साधी सुधा हैं और किसी अविवाहित को इसे फसा रहे हैं तो भी आप महापाप के भागी बनेंगे जिसे कहते हैं पात की कभी भी अपनी आत्मा को अपने मन को मरने ना दे यह आपकी जिम्मेवारी है कि अपनी आत्मा की शक्ति को बचाएं अपने मन को मजबूत रखें गलत काम करोगे गलत परिणाव आएंगे तो बुरे कर्म को करने से बचें वही इन नंबरों का यूज करें जहां बहुत ज्यादा निसेसिटी हो करके देखें कोई ऐसे बात हो जो समझ में ना रहे हैं तो कर्ण वाक्समेली करके पीछे वश्चा जैसे करें